नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आज के इस वीडियो में हम लोग Current affairs में विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी यानी Science and Technology से संबंधित जो 2019 के प्रमुख और नवीनतम घटनाक्रम हैं उनको देखेंगे। प्रशांत सर ने Current affairs को विधिवत हर टॉपिक वाइज जो है, जितने भी सेगमेंट वाइज होता है, हर तरह से कवर करा दिया है। तो आप वो वीडियोस को EXAM में जाने से पहले ज़रूर देख लें, रिवाइज करते रहें। और ये वीडियो भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि पीसीएस में जो है Current affairs का जो सेक्शन है उसमें साइंस एंड टेक का भी एक विशेष महत्व है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। सबसे पहला जो रिसेंट अपडेट है वो ये है, सूर्य से 70 गुना बड़े एक ब्लैक होल की खोज की गई है। तो सबसे पहले जब इस तरह के क्वेश्चन आते हैं तो कि खोजकर्ता कौन है या कौन सी एजेंसी ने जो है खोज की है, इसके बारे में पूछा जाता है। तो 28 नवंबर 2019 को शोधकर्ताओं द्वारा जो हमारी आकाशगंगा है मिल्की वे, उसमें सूर्य से 70 गुना ब्लैक होल की खोज की गई है। ये खोज जो है चीन की नेशनल एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेटरी के खगोलविदों या साइंटिस्ट के द्वारा की गई है। तो यहाँ पर पहली चीज़ जो इम्पोर्टेंट वो क्या है, चीन के जो है वैज्ञानिक हैं उन्होंने इसकी खोज की है और इसको जो नाम दिया गया है वो दिया L B one, L B one इसका नाम दिया गया है। इसका द्रव्यमान सूर्य के द्रव्यमान से 70 गुना अधिक है तथा पृथ्वी से इसकी दूरी 15,000 लाइट ईयर्स या प्रकाश वर्ष दूर है। तो ये इंपॉर्टेंट है EXAM की दृष्टि से। विश्व के सबसे शक्तिशाली रॉकेट का अनावरण किया है तो किस स्पेस एजेंसी ने किया है? सबसे पहली बात तो अमेरिकी स्पेस एजेंसी नासा ने हाल ही में मानव इतिहास के सबसे शक्तिशाली रॉकेट का अनावरण किया है। इस रॉकेट को स्पेस लॉन्च सिस्टम यानी एस एल एस नाम दिया गया है। रॉकेट का उपयोग संभवतः आर्टेमिस मिशन में किया जाएगा। अब ये आर्टेमिस मिशन जो है ये नासा की एक महत्वाकांक्षी परियोजना है जो तीन चरणों में पूरी होगी। यहाँ पर जो है इंपॉर्टेंट है ये। सबसे पहले इसका फुल फॉर्म जानिए। आर्टेमिस यानी acceleration, reconnection, turbulence and electrodynamics of the moon's interaction with the sun, ये इसका फुल फॉर्म हो गया है। नासा 2020 में चंद्रमा के लिए आर्टेमिस 1 मिशन भेजेगा। इसमें कोई भी अंतरिक्ष यात्री नहीं होगा वन में। इसके बाद आर्टेमिस 2 मिशन भेजा जाएगा और ये 2022 में क्रू के साथ चंद्रमा की परिक्रमा करेगा, यानी ये चंद्रमा पे लैंड नहीं करेगा, चंद्रमा की परिक्रमा करेगा। आर्टेमिस 3 मिशन इसके बाद भेजा जाएगा। इस मिशन के द्वारा 2024 में अंतरिक्ष यात्रियों को चंद्रमा पर भेजा जाएगा, यानी अंतरिक्ष यात्री चंद्रमा की सतह पर उतरेंगे और इसमें जो है महिला अंतरिक्ष यात्री भी शामिल होंगे। तो ये बड़ी परियोजना है।
नासा ने चंद्रयान दो के लैंडर विक्रम को खोज लिया था। अभी लैंडर का जो मलबा है जो वो गिरने से टूट गया था उसकी खोज की थी, उसकी तस्वीरें भी जारी की गई थी, सभी जगह बहुत चर्चा में रहा है। तो नासा ने विक्रम के लैंडिंग स्थान का चित्र जारी किया गया और ये चित्र जो है ल्यूनर रिकॉनेसेंस ऑर्बिट यानी एल आर ओ के द्वारा जारी किया गया है। अगला इंपॉर्टेंट अपडेट क्या है? तमिलनाडु में नए रॉकेट लॉन्च पैड की स्थापना होगी। तो अभी तक जो है इसरो जो है कहाँ से लॉन्च करता था? सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश से। लेकिन अब जो है एक नया लॉन्च पैड किस जगह पे बनेगा? तमिलनाडु में कुलशेखरपत्तनम के निकट रॉकेट लॉन्च पैड की स्थापना की जाएगी। आगे देखते हैं, इसरो ने सफलतापूर्वक जो है कार्टोसैट थ्री जो एक बहुत ही सफल जो है प्रक्षेपण माना जा रहा है इसरो का, 27 नवंबर 2019 को कार्टोसैट थ्री नामक इमेजिंग व मैपिंग उपग्रह का लॉन्च किया गया है। ये उपग्रह अपने आप में इतना सक्षम है कि ये ऊपर से ही जो है 26 सेंटीमीटर तक की जो है इमेज को जो है कवर करने में सक्षम है। और इसके साथ जो है तेरह जो है वाणिज्यिक उपग्रह भी लॉन्च किए गए थे। यह इसरो द्वारा निर्मित सबसे एडवांस्ड इमेजिंग सैटेलाइट है। यह उपग्रह पृथ्वी के हाई रेजोल्यूशन चित्र लेने में सक्षम है। तो इस तरह से इसका उपयोग जो है सैन्य उपयोग भी किया जा सकता है दुश्मन पर नज़र रखने के लिए, और हर तरह का इसका उपयोग किया जा सकता है। अब तक कुल आठ कार्टोसैट जो है इस श्रृंखला में लॉन्च किए जा चुके हैं। मिशन चंद्रयान थ्री, चंद्रयान दो जो है आंशिक रूप से सफल हुआ था, इसलिए जो है मिशन चंद्रयान थ्री की भी प्लानिंग कर रहा है जो है इसरो, और नवंबर दो हज़ार बाईस बीस तक जो है चंद्रमा पर जो है दूसरी बार लैंडिंग करने का प्रयास करेगा। इसरो का जो चंद्रयान दो मिशन था वो चंद्रमा की सतह पर सॉफ्ट लैंडिंग करने में नाकाम रह हो गया था और इस जो इसरो का लैंडर विक्रम से संपर्क टूट गया था, इसीलिए जो है चंद्रयान तीन की तैयारी की जा रही है। अगली एक जो है इंपॉर्टेंट साइंटिफिक जो है जीनोम परियोजना है, इसका नाम क्या है? इंडीजेन जीनोम परियोजना। ये जो है सी एस I R द्वारा जो है पहल की गई है, शुरुआत की गई है। सी एस I R को हम लोग हिंदी में क्या कहते हैं? वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद। इसने अनुवांशिक बीमारियों पर डेटा तैयार करने और आने वाली पीढ़ियों में अनुवांशिक बीमारियों के जोखिम को जानने के लिए देश भर की विभिन्न आबादी से लगभग एक हज़ार आठ भारतीयों की पूरी जीनोम की सीक्वेंसिंग कराई है, जिससे जो है जो जेनेटिक डिजीजेस खासकर जो है इन भारत में जो है परसिस्ट होती हैं उनके बारे में जानकारी हमको मिल सके।
बीटल की एक नई प्रजाति की खोज की गई है, इसका नाम दिया गया है नेलोपोर्टिडस ग्रेडे। ये जो है ब्रिटेन के लंदन में ब्रिटिश नेचुरल हिस्ट्री म्यूजियम के वैज्ञानिकों ने आधिकारिक तौर पर बीटल की एक छोटी प्रजाति का नाम नेलोपोर्टस ग्रेटे रखा है। बी, बीटल को पहली बार 1965 में केन्या के नैरोबी में ब्रिटिश प्रकृतिवादी डॉक्टर विलियम सी ब्लॉग ने खोजा था। इनके द्वारा पहली बार इसकी खोज की गई थी। ये नाम 16 वर्षीय स्वीडिश जलवायु कार्यकर्ता के उत्कृष्ट योगदान के लिए रखा गया है। तो इसका जो है नाम इंपॉर्टेंट है, नेलोप्रोटस ग्रेटे। आगे चलते हैं। टाइफाइड के लिए टीका को लॉन्च करने वाला पाकिस्तान दुनिया का पहला देश बन गया है, जो इंपॉर्टेंट है EXAM की दृष्टि से। ये ये लॉन्च कब किया गया है? 15 नवंबर 2019 को पाकिस्तान ने जो है टाइफाइड के लिए जो है पहला टीका लॉन्च कर दिया है और इस तरह से ये विश्व का पहला देश बन गया है। इस टीकों को विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी डब्ल्यू एच ओ ने भी जो है अपनी रिकमेंडेशन दे दी थी। टाइफाइड कॉन्जुगेट वैक्सीन इसका नाम है, ये इंपॉर्टेंट है, टी सी वी। तो टाइफाइड कॉन्जुगेट वैक्सीन जो है वन डोज वैक्सीन है, यानी केवल एक ही बार इसको लगाना होता है, जिसे इंट्रामस्कुलर लगाया जाता है। और टाइफाइड का कारण आप लोग जानते हैं, साल्मोनेला टाइफी नामक जो है एक जीवाणु होता है और ये जीवाणु केवल मानव में पाया जाता है। अगला इंपॉर्टेंट अपडेट देखते हैं, स्टारलिंक इंटरनेट सैटेलाइट लॉन्च। तो स्पेस एक्स जो एजेंसी है अंतरिक्ष की, उसने वैश्विक इंटरनेट कवरेज प्रदान करने के लिए 60 mini Starlink internet satellite launch किए हैं। अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि जब अंतरिक्ष में कोई जाएगा, चाहे वो कोई सैटेलाइट जा रही हो, चाहे कोई विमान जा रहा हो, वहाँ पर भी उसको जो है इंटरनेट कनेक्शन मिल सके, तो इसलिए जो है ये सैटेलाइट जो है लॉन्च किया गया है, जिसका नाम जो है मिनी स्टारलिंक रखा गया है। इसे फ्लोरिडा के Cape Canaveral air force station से फॉल्कन 9 रॉकेट से भेजा गया है। स्टारलिंक उपग्रहों को 280 किलोमीटर की ऊंचाई पर बीम ब्रॉडबैंड इंटरनेट सेवाओं के लिए तैनात किया जाएगा। आगे चलते हैं। विश्व का पहला इलेक्ट्रॉनिक या इलेक्ट्रिकल एयरप्लेन जो बिजली से चलेगा, ऐसा एयरप्लेन, तो ये किसने बनाया है? नासा ने। नासा ने दुनिया का पहला इलेक्ट्रिक एरोप्लेन डिजाइन किया है जो कि पूरी तरह से इलेक्ट्रिक पावर से ही चलेगा। इस इलेक्ट्रिक एयरक्राफ्ट का नाम दिया गया है एक्स फिफ्टी सेवन मैक्सवेल। क्या नाम है इसका? X fifty seven Maxwell.
इसमें 14 इलेक्ट्रिक मोटर और पावरफुल लिथियम बैटरी का उपयोग किया जाएगा, जिससे ये विमान जो है केवल और केवल जो है इलेक्ट्रिक पावर से यानी बिजली से ही चल सके। अग्नि तीन का मिसाइल का जो है प्रक्षेपण हुआ है और ये इसका पहला रात्रिकालीन सफल प्रशिक्षण था, यानी ये रात में कभी भी इसका जो है अब तक सफल प्रक्षेपण नहीं किया गया था, तो पहला ये था। और ये किया गया है 16 नवंबर 2019 को डॉक्टर एपीजे कलाम द्वीप यानी व्हीलर द्वीप से। अग्नि तीन क्या है, एक मिड रेंज यानी मध्यमवर्ती श्रेणी की बैलिस्टिक मिसाइल है, जिसको हम आईआरबीएम कहेंगे अगर इंग्लिश में कहें, और ये सतह से सतह पर मार करने वाली मध्यम दूरी की मिसाइल है। तो कभी-कभी मिसाइल में सुमेलन में पूछ लेते हैं कि कौन से सतह से सतह, कौन सी सतह से हवा में मार करती है, और इसकी जो मारक क्षमता है यानी इसका जो रेंज है वो 2000 किलोमीटर की है। इसी कड़ी में पृथ्वी दो मिसाइल का भी रात्रिकालीन सफल परीक्षण किया गया। ये किया गया 20 नवंबर को उड़ीसा के बालासोर के चांदीपुर जो है एकीकृत रेंज से। और पृथ्वी दो भी जो है सतह से सतह पर मार करने वाली मिसाइल है। इसकी जो मारक क्षमता है वो 350 किलोमीटर है। यही सब इंपॉर्टेंट फैक्ट है इसके बारे में जो EXAM में पूछे जा सकते हैं। चक्रवात बुलबुल इंपॉर्टेंट है। तो चक्रवाती तूफान बुलबुल एक सक्रिय उष्णकटिबंधीय चक्रवात है जिसने नवंबर 2019 में भारतीय राज्य पश्चिम बंगाल में दूसरे श्रेणी के तूफान जैसी तीव्रता पर आया था ये। और इस चक्रवात का नामकरण जो है पाकिस्तान द्वारा किया गया, क्योंकि ये परंपरा है कि एक एक करके जो है जो एशियन कंट्रीज है वो जो है बंगाल की खाड़ी से उठने वाले जो चक्रवात है उनका नामकरण करते हैं। पश्चिम बंगाल में चक्रवात बुलबुल से तेईस हज़ार आठ सौ ग्यारह करोड़ रुपए का नुकसान हुआ और तीन जिलों में लगभग 35 लाख लोग जो है इससे प्रभावित हुए। क्लाइमेट इमरजेंसी यानी जलवायु आपातकाल की घोषणा, ये भी एक इम्पॉर्टेंट फिनोमेना है 2019 का जो है। तो नवंबर 2019 में विश्व भर के एक सौ तिरपन देशों के लगभग 11,000 वैज्ञानिक जो है एकत्र हुए थे और उन्होंने जलवायु आपातकाल के डिक्लेरेशन की जो है पर अपने साइन किए। बायोसाइंस नामक एक जो है जर्नल है, पत्रिका है, उसमें एक लेख में ग्यारह हज़ार दो सौ अट्ठावन वैज्ञानिकों में से 69 भारतीय वैज्ञानिकों ने भी जो है उस पे इस आप, आपातकाल पे जो है हस्ताक्षर किए। जलवायु आपातकाल की घोषणा वैज्ञानिकों ने विगत 40 वर्षों के दौरान कुछ क्षेत्रों के निर्धारित मानकों पर एकत्रित डाटा के आधार पर किया है। यानी विगत 40 वर्षों में जिस तरह से जलवायु में बहुत तीव्रता से परिवर्तन हो रहा है और उसकी वजह से एक क्लाइमेट इमरजेंसी जैसी सिचुएशन उत्पन्न हो रही है, इसीलिए जो है ये घोषणा की गई है। ये घोषणा ऊर्जा उपयोग, सतह के तापमान, जनसंख्या वृद्धि, वनों की कटाई, ध्रुवीय बर्फ के द्रव्यमान, प्रजनन दर के वैज्ञानिक विश्लेषण पर आधारित है, यानी ये सभी कारक जो है इसमें शामिल हैं। मकड़ी की दो नई प्रजातियां खोजी गई हैं, तो ये कहाँ पर खोजी गई हैं? सबसे पहला तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यही है, ये Gujarat ecological education and research foundation में जो है कनिष्ठ शोधकर्ता है ध्रुव प्रजापति द्वारा जो है मकड़ी की दो नई प्रजातियों की खोज की गई है। और ये नई प्रजाति जो है एशिया की कुद मकड़ी, जिसको एशियन जंपिंग स्पाइडर कहते हैं, इसमें से इंडो मैरेंगो और मैरोंगो वंश के अंतर्गत आती है। शोधकर्ता द्वारा एक मकड़ी का वैज्ञानिक नाम जो है ये किसी मशहूर हस्ती के नाम पर रखा गया है, ये भी पूछा जा सकता है। तो मशहूर क्रिकेटर सचिन तेंदुलकर के नाम पर जो है एक का नाम रखा गया है, क्या नाम है इसका? मार्गेनो सचिन तेंदुलकर, ये उस मकड़ी को नाम दिया गया है जो नई प्रजाति है। और दूसरे का नाम क्या रखा गया है? इंडो मैरेग्नो चावरपेटा, ये केरल के संत कुरियोकोस इलियास चावरा के नाम पर जो है इसको नामकरण किया गया है। तो ये दोनों ही आपको याद रखने हैं कि एक जो है सचिन तेंदुलकर के नाम पर और एक जो है कुरियोकोस इलियास चावरा के नाम पर जो है रखा गया है। अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी सेल की अभी हाल ही में स्थापना की गई है। 1 नवंबर 2019 को आईआईटी दिल्ली में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान यानी इसरो के सहयोग से अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी सेल यानी एसटीसी की स्थापना करने का अभी निर्णय लिया गया है। डिकोड आग बिग बैंग थ्योरी, तो बिग बैंग थ्योरी जो है वो थ्योरी है, आप जानते हैं, जो पृथ्वी की उत्पत्ति से संबंधित जो है एक सिद्धांत प्रस्तुत करती है। तो हाल ही में अमेरिकी पत्रिका जो है साइंस जर्नल, जो सबसे प्रतिष्ठित जर्नल माना जाता है साइंस का, इसमें ब्रह्मांड के निर्माण संबंधित बिग बैंग प्रकार के विस्फोट कराने के तरीके का पता लगाया गया है कि जो एक्चुअल में बिग बैंग था उसी तरह से अगर हमको विस्फोट कराना हो तो किस तरह से कराया जा सकता है। तो इस पर एक अध्ययन प्रकाशित किया गया है। अमेरिका की यूनिवर्सिटी ऑफ सेंट्रल फ्लोरिडा के वैज्ञानिकों की टीम ने हाइपरसोनिक जेट प्रणोदन के तरीकों की खोज करते हुए बिग बैंग प्रकार के विस्फोटक कराने के तरीके का पता लगाया है। तो इंपॉर्टेंट है ये। आगे मेढक की भी एक नई प्रजाति खोजी गई है, इसका जो है क्या नाम दिया गया है, पॉलीपेडेटस बंगालेंसिस। तो यहाँ पर बंगालेंसिस लगा है, इसका मतलब जो है ये बंगाल से जरूर संबंधित है, इतना याद रखिएगा। तो 4 नवंबर 2019 को उभयचरों की खोज करने वाली एक टीम ने पश्चिम बंगाल में दो स्थानों पर मेढकों की नई प्रजाति, जिसको नाम दिया गया है पॉलीपेटिडस बंगालेंसिस, की खोज की है। पश्चिम बंगाल के उत्तरी 24 परगना जिला और खोदन्याला जो 24 में इस नई प्रजाति को खोजा गया है। इसे brown blotted Bengal tree frog के रूप में भी जाना जाता है। ये तो इसका नाम नया दिया गया है और इसे brown blotted Bengal tree frog के नाम से, यानी ये जो है पेड़ों पे रहने वाली जो है एक इसकी मेढक की प्रजाति है। IGCS Annie Besant, ये क्या है? ये जो है एक पोत है भारतीय तटरक्षक बल को अभी हाल ही में ये गश्ती पोत जो है इसकी पांच पोत जो है दी गई हैं। इसमें दूसरी इंपॉर्टेंट चीज क्या है, ये Garden Reach Ship Builders and Engineers ने fast patrol vessel ICGS Annie Besant को भारतीय तटरक्षक बल को सौंपा है। तो इसमें जो है पूछा भी जाता है कि किसने बनाया है, और GRSE limited द्वारा निर्मित किया गया ये 101वां युद्धपोत है। अगला, अल्जाइमर्स की एक जो है दवा विकसित की गई है जिसका जो है बहुत सफलता मानी जा रही है, जिसमें GV nine seventy one ये मस्तिष्क से संबंधित बीमारी यानी अल्जाइमर्स के उपचार हेतु चीन ने एक दवा का निर्माण किया है, इसका नाम दिया गया है GV nine seventy one. ये भूरे रंग के शैवाल यानी एक ब्राउन एल्गी से निकाला गया है जो इसका एक्सट्रैक्ट है। ये दवा अल्जाइमर के लिए दुनिया की पहली बहुलक्षीकरण यानी मल्टी टारगेट वाली जो है, जो कई सारे चीज़ों को एक साथ सही करेगी और कार्बोहाइड्रेट आधारित दवा है। अगला, ब्राह्मोस मिसाइल का अभी हाल ही में सफल परीक्षण किया गया है। ये 21 और 22 अक्टूबर को किया गया है, वायुसेना ने किया है। अंडमान निकोबार द्वीप के त्रॉक द्वीप पर जो है इसका सफल परीक्षण हुआ। इसका विकास भारत के DRDO ने यानी रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन और रूस के NPO मशीनोस्ट्रिया के संयुक्त उपक्रम ब्राह्मोस एरोस्पेस के द्वारा किया गया है, इसीलिए इसका नाम भी जो है ब्राह्मोस मिसाइल रखा जाता है। ग्यारहवां परमाणु ऊर्जा सम्मेलन, इसका सबसे पहले तो इम्पोर्टेंट है कि ये कहाँ पर हुआ, तो ये नई दिल्ली में संपन्न हुआ। ये ग्यारहवां संस्करण था और इस सम्मेलन की जो थीम थी वो क्या थी? परमाणु ऊर्जा का अर्थशास्त्र सुरक्षित और किफायती प्रौद्योगिकियों की दिशा में नवाचार। अगर इंग्लिश में इसको कहेंगे तो economics of nuclear power innovations towards safer and cost effective technology. इसका आयोजन जो है किसके द्वारा किया गया था? इन, इंडिया एनर्जी फोरम के द्वारा किया गया था। प्लेस महत्वपूर्ण है, नई दिल्ली आपको याद रखना है। एक नई एंटीबायोटिक की खोज की गई है जो बहुत ही ज़्यादा चर्चित है इस समय, इसको नाम दिया गया है फेजोलिसिन।
तो अक्टूबर 2019 में जो है इसकी खोज की गई है। अंतर्राष्ट्रीय मैक्सिको के जंगलों में एक अंतर्राष्ट्रीय दल ने इसकी खोज की गई। इस नए एंटीबायोटिक को फेजोलिसिन नाम दिया गया है। ये मैक्सिको के उष्णकटिबंधीय जंगलों में पाई जाने वाली मिट्टी में उपस्थित एक जीवाणु के द्वारा निर्मित होता है, क्योंकि एंटीबायोटिक जो है जीवाणुओं से ही प्राप्त। ये नई जो एंटीबायोटिक है मनुष्य और पौधों दोनों में ही बैक्टीरिया के संक्रमण से निपटने हेतु कारगर तरीके के विकसित करने में सहायक है। यानी ये आदमियों पर तो प्रभावी है ही, ये पौधों पर भी प्रभावी है। शोधकर्ताओं का ये विश्वास है कि इस एंटीबायोटिक का निर्माण करने वाले बैक्टीरिया का प्रयोग एक प्लांट प्रोबायोटिक के रूप में या पादप प्रोबायोटिक के रूप में भी किया जा सकता है। अब एक सबसे महत्वपूर्ण अगर मैं कहूँ जो है इस वर्ष की जो है खबर, तो ये है कि शनि ग्रह जो है अब सबसे ज़्यादा प्राकृतिक उपग्रहों वाला ग्रह बन गया है। क्योंकि अब तक आप लोग जो है हमेशा यही पढ़ते आए कि बृहस्पति यानी जुपिटर जो है कि सबसे ज़्यादा 79 उपग्रह हैं, लेकिन अब जो है शनि के जो है 20 नए ग्रह खोज लिए जाने से अब इसकी संख्या कितनी हो गई है, 82। तो दोनों ही चीज़ें याद रखिएगा, शनि तो आप याद ही रखेंगे। अब इसके कुल 82 प्राकृतिक उपग्रह हो गए हैं। आगे चलते हैं, एक मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च हुआ है जिसका नाम है मेघदूत। तो इसकी क्या खासियत है, पहले तो ये देखते हैं, पृथ्वी और विज्ञान विज्ञान और कृषि मंत्रालय ने इसको लॉन्च किया गया है। इसका नाम मेघदूत रखा गया है। ये एप्लीकेशन भारतीय मौसम विज्ञान विभाग, भारतीय उष्णकटिबंधीय मौसम विज्ञान संस्थान और भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद, इन तीनों ही जो है बड़े संस्थानों के द्वारा मिलकर विकसित किया गया है। और ये ऐप किसानों को स्थानीय भाषा में स्थान और फसल और पशुधन विशिष्ट मौसम आधारित कृषि की सलाह दे। तो दोस्तों इस तरह से Current affairs में हम लोगों ने Science and Technology के जो महत्वपूर्ण Current affairs हैं वो इस वीडियो में कवर किए। प्रशांत सर ने भी इस टॉपिक को पहले पढ़ाया है, उन्होंने भी जो है कई चीज़ें जो है आपको बताई हैं, तो वो भी वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो देख लीजिए कि Science and Technology जो है एक ऐसी फील्ड है जिससे आप क्वेश्चंस जो है ज़्यादा आ रहे हैं जब से पैटर्न चेंज हुआ है। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार, धन्यवाद।